हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं integration of irrational functions. इसके कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म हैं, तो उस स्टैंडर्ड फॉर्म को मैंने टाइप बाय टाइप डिवाइड कर दिया है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टाइप से। ओके, तो फर्स्ट टाइप में आप देख रहे हो कि integration of d x divided by linear functions, root के अंदर भी एक लीनियर फंक्शंस है, मतलब लीनियर रूट लीनियर ऐसा फॉर्मेट है। ठीक है, तो इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म ऐसे समझ सकते हो कि x plus b root p x plus q type का होगा। तो ऐसे जब प्रॉब्लम्स हों तो उसमें आप सबसे इजी वे ये है सॉल्व करने का कि रूट के अंदर जो लीनियर फंक्शन है उसको आप टी स्क्वायर मान लो। ठीक है, जैसे आप एग्जांपल से समझो कि d x two x plus one root four x plus three है, राइट। तो हमने फोर एक्स प्लस थ्री को टी स्क्वायर मान लिया। अब आप इसको देखो डिफ्रेंशिएट करो तो four d x is equal to two t d t, तो डी एक्स का वैल्यू आ जाएगा कितना, half d t d t, right. तो इससे अपना डी एक्स ये फाइंड आउट हो गया। अब हम चाहते हैं कि ये टू एक्स प्लस वन भी टी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, तो यहाँ से आप एक्स का वैल्यू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, t square minus three divided by four. तो टू एक्स प्लस वन को two into x plus one, इससे पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद वन बाई टू और टी स्क्वायर माइनस वन, ये आ गया इसका वैल्यू। और इसका वैल्यू आपने टी स्क्वायर देखा, तो सबका वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं। तो आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, half t d t, d x का वैल्यू, और half t square minus one, two x plus one का वैल्यू, और रूट फोर एक्स प्लस थ्री को रूट टी स्क्वायर। अब देखो रूट टी स्क्वायर और टी कैंसिल आउट, हाफ से हाफ कैंसिल आउट, तो ये बच गया d t divided by t square minus one. क्या ये x square minus a square के फॉर्मेट में है, जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ये, तो इसका वैल्यू क्या था, one by two a log x minus a divided by x plus a plus c, right. तो ए का वैल्यू यहाँ वन है और टी को हम लोग रिप्लेस करेंगे ना, तो एक्स यहाँ पर कितना हो जाएगा, one by two log t minus one divided by t plus one plus c. ठीक है, अब टी को आप क्या लिख सकते हो, एक्चुअली आपने टी को किसको माना था, फोर एक्स प्लस थ्री का अंडर रूट होगा टी, तो यहाँ पर आप टी का वैल्यू रिप्लेस कर दें, root four x plus three minus one divided by root four x plus three plus one. So this is the answer. Okay, next देखो टाइप टू। टाइप टू में क्या है कि फॉर्मेट इसका ऐसा है कि d x divided by quadratic root linear. ठीक है, तो क्वाड्रेटिक का स्टैंडर्ड फॉर्म मान लो ये इस टाइप का है, लीनियर का पी एक्स प्लस क्यू के फॉर्मेट में, तो यहाँ भी हम लोग जो रूट के अंदर लीनियर होगा उसको टी स्क्वायर मानेंगे। ठीक है, चलो तो इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। तो आपके पास एक एग्जांपल है, देखो d x divided by x square plus five x plus two root under x minus two. Okay, तो एक्स माइनस टू को अपन टी स्क्वायर मानेंगे, तो यहाँ पर डी एक्स का वैल्यू कितना आएगा, Two x d x, ठीक है, two t d t, right. तो यहाँ पर अब देखो x का वैल्यू आप फाइंड आउट करो तो कितना हो जाएगा टी स्क्वायर प्लस टू। तो ये x square plus five x plus two को हम कन्वर्ट करेंगे टी के फॉर्म में, तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ t square plus two put कर दीजिए, तो ये पूरा सॉल्व होकर हो जाएगा t power four plus nine t square plus sixteen. अब हम इस इंटीग्रेशन को टी में कन्वर्ट कर देते हैं, तो i equals to two t d t जो कि डी एक्स का वैल्यू था, और इसके जगह पर हम लिखेंगे t power four minus plus nine t square plus sixteen, और ये इसकी जगह पर लिखेंगे रूट टी स्क्वायर, राइट। तो ये देखो रूट टी स्क्वायर और टी कैंसिल आउट हो गया, टू बाहर आ गया, d t divided by t power four plus nine t square plus sixteen, okay. अब यहाँ पर थोड़ा सा चालाकी ये करना है कि हम लोग को फोर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर, एट से मल्टीप्लाई कर देना है। एक्चुअली फोर से करेंगे तब भी काम हो जाएगा। फोर से मल्टीप्लाई करने से क्या हो जाएगा, ये एट हो जाएगा और नीचे फोर रह जाएगा, तो ये कट के टू, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये और ये इक्विवेलेंट है। तो अब यहाँ ये एट लाने का मकसद क्या था, एट लाने का मकसद यही है कि t square plus four minus t square minus four को हम एडजस्ट करेंगे, जिससे हमारा इंटीग्रेशन बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, है ना। अब देखो ये क्या होगा कि this divided by this function और this divided by this function, इसको थोड़ा सा डिफरेंस में, डिफरेंस के फॉर्म में लिख दिए। अब यहाँ पर क्या होगा, ऊपर नीचे आप टी स्क्वायर से डिवाइड करें, तो टी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो one plus four by t square, और इधर करेंगे और नीचे कितना हो जाएगा t square divided by sixteen t square plus nine, और इधर भी ऊपर नीचे करेंगे तो one minus four by t square divided by t square plus sixteen by t square plus nine. अब यहाँ पर थोड़ा सा और जो हमें सोचना चाहिए वो क्या है कि one plus four by t square है, तो इसको हमें t minus four by t के फॉर्म में लिखना पड़ेगा, क्योंकि इसको अगर हम कुछ मानेंगे तो उसका डिफ्रेंसिएशन ये हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर one minus four by t square है तो इसको प्लस के फॉर्म में लिखेंगे, जब प्लस रहे तो माइनस के फॉर्म में लिखेंगे और जब माइनस रहे तो प्लस के फॉर्मेट में लिखेंगे, ठीक है। इससे इसका डिफ्रेंसिएशन ये आ जाएगा, ओके। तो यहाँ पर देखो अपने पास दो इंटीग्रेशन है, ये और ये, ठीक है। तो इस दोनों को फिर हम डिफरेंट अलग अलग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखो I one का जो वैल्यू था वो हमारा कितना था, I one का value one by four, one plus four by t square d t और डिवाइडेड बाय दिस. इसको अगर हमने जेड मान लिया तो इसका जो डिफ्रेंशिएशन है वो one plus four by t square d t is equal to d z, तो डी जेड यहाँ पर पुट हो जाएगा और इसका value z square plus seventeen. क्या ये भी एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आ गया x square plus a square के फॉर्मेट में, जिसका वैल्यू होता है कितना one by a tan inverse x by. तो देखो वन बाई फोर तो बाहर आ गया और ए का वैल्यू यहाँ पर कितना है root seventeen to one by a tan inverse x y, ठीक है। तो एक्स को जेड से रिप्लेस कर दिया, ए को रूट सेवनटीन से रिप्लेस कर दिया। अब आपने जेड किसको माना था, t minus four by t को यहाँ पुट कर दीजिए, ठीक है। तो ये पूरा कैलकुलेट होने के बाद आप थोड़ा सा इसको simplify t square minus four divided by t. अब टी स्क्वायर आपने माना किसको था, एक्चुअली स्टार्टिंग में टी स्क्वायर हमने माना था किसको, x minus two को टी स्क्वायर मान, तो जहाँ जहाँ टी स्क्वायर वहाँ एक्स माइनस टू पुट करेंगे और जहाँ टी है वहाँ root under x minus two put करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो टी स्क्वायर की जगह पर एक्स माइनस टू करेंगे तो एक्स माइनस सिक्स हो जाएगा और टी की जगह पर रूट एक्स माइनस टू हो जाएगा, है ना। तो ये अंदर जाएगा तो seventeen x minus thirty four हो जाएगा। तो ये पूरा हो गया फर्स्ट का इंटीग्रेशन। सेकंड में भी वही सिंपल एकदम काम है कि इसमें आप अगर इस फॉर्मेट में मानते हैं तो इसको मान लीजिए कुछ, इसे हमने मान लिया m, तो डी एम का वैल्यू हो गया one minus four by t square d t, तो ये डी एम हो गया। अब इसको भी कन्वर्ट कर दो तो ये हो गया डी एम, ये हो गया एम स्क्वायर प्लस वन, ये भी वही है one by a tan inverse x by वाला फॉर्मेट, तो ये हो गया। अब एम का वैल्यू क्या है यहाँ पर देखो t plus four by t, और टी को रिप्लेस कर दो x plus x minus two से, राइट। तो टी स्क्वायर की जगह पर जब आप लिखोगे x minus two plus four तो ये एक्स प्लस टू में कन्वर्ट हो जाएगा और टी इस टी को रिप्लेस करेंगे एक्स माइनस टू से, तो ये भी आ गया। तो जो हमारा इंटीग्रेशन था I one plus I two, दोनों का वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दिया, ये फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। ओके, अब जो थर्ड टाइप का जो हमारा थर्ड टाइप जो है उसका फॉर्मेट क्या है देखते हैं। तो थर्ड टाइप का जो फॉर्मेट है वो है d x divided by linear root quadratic, ठीक है। तो लीनियर रूट क्वाड्रेटिक मतलब कि वो इस टाइप का कुछ रहा होगा, है ना। तो यहाँ पर होशियारी ये करना है कि पी एक्स प्लस क्यू को अपन वन बाई टी मानेंगे। जब लीनियर और रूट क्वाड्रेटिक हो ना तो लीनियर को वन बाई टी मानेंगे, ठीक है। जैसे अभी देखो एक अपने पास एग्जांपल है d x divided by x minus one root x square plus x plus one, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक्स माइनस वन को वन बाई टी मानेंगे तो डी एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा minus one by t square d t, और यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा one by t plus one, तो इसका वैल्यू आप निकाल लो x square plus x plus one को, सब एक्स के जगह पर इतना पुट कर दो, इसको सॉल्व करो तो आ जाएगा one by t square three t square plus three t plus one. इस सभी का वैल्यू आप इंटीग्रेशन में रख दें तो ये आ गया। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दें तो ये आ जाएगा minus d t divided by root three t square plus t plus one. अब यहाँ पर देखो टी स्क्वायर को अगर हम कॉफिशिएंट से फ्री कर दें तो रूट थ्री बाहर निकालना पड़ेगा ना, तो minus one by root three हो गया क्योंकि माइनस पहले से था, तो ये हो जाएगा t square plus t plus one by three. अब इसको थोड़ा स्क्वायर के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देते हैं तो टी प्लस हाफ का whole square plus one by twelve आ जाएगा। अब ये देखो क्या है x square plus a square under root, क्या इस फॉर्मेट में स्टैंडर्ड फॉर्मेट तो ये है, तो इसका कितना होता है log x plus root under x plus x square plus a square plus c. तो इसी पर हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो minus one by root three log और एक्स के जगह पर ये पूरा है, ठीक है, ये पुट कर देंगे plus root under x plus मतलब ये फॉर्मेट, ये फॉर्मेट मतलब ये वाला बात, तो root under t square plus t plus one by three, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर आपका यहाँ आ गया। टी को रिप्लेस करेंगे कितना से, टी आपने किसको माना था one by x, x minus one को वन बाई टी माना था, तो टी का वैल्यू हो जाएगा one by x minus one. So t is replaced by one by x minus one everywhere and this is the final answer.
ठीक है। अब जो इम्पोर्टेंट एक और है फोर्थ नंबर का टाइप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है कि d x quadratic root quadratic है, मतलब एक क्वाड्रेटिक है और दूसरा एक क्वाड्रेटिक और है जो रूट के अंदर है। तो इसमें डिफरेंट केसेस होते हैं। एक केस ऐसा हो सकता है कि जो रूट के बाहर का जो क्वाड्रेटिक है ना, अपने को वहीं कंसिडर करना है, अंदर वाले को भी कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ क्वाड्रेटिक के रूट के बाहर जो क्वाड्रेटिक है उसको कंसिडर, तो उसके ही जो प्रॉपर्टी है उस पर डिपेंड करता है सब कुछ। तो देखो Q1 को अपन मान लो कि ऐसा हो ये Q, Q1 मतलब ऐसा क्वाड्रेटिक हो जिसके फैक्टर हो रहे हैं, जैसे मान लो x square plus five x plus six है तो उसको लिखेंगे ना x plus two x plus three ऐसे करके, है ना। तो ऐसा क्वाड्रेटिक हो जिसको फैक्टराइज कर सकते हैं तो उसको हम ऐसे फॉर्मेट में लिख सकते हैं। तो Q1 को अपन रिप्लेस कर सकते थे, जो ये Q1 है उसको रिप्लेस करेंगे a d a x minus alpha x minus beta और ये रूट। अब कोई भी जो ए, कोई दो फैक्टर ऐसे हैं तो इसको अपन इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। जैसे आप ऐसे समझो कि मान लो इस तरह से समझो, जैसे मान लो कि one by x minus two और एक्स माइनस वन है, तो इसको अपन लिख सकते हैं ना one by x minus two और minus one by x minus one. तो देखो ये वन आ जाएगा, क्योंकि ये देखो ऊपर जाएगा तो ये एक्स माइनस वन हो जाएगा और माइनस ये हो जाएगा एक्स माइनस टू। तो इसका वैल्यू देखो आप कितना लिख सकते हो, ये बिल्कुल वन आ गया है ना। तो दिस डिवाइडेड बाय दिस, मतलब हर एक जो इस तरह से दो मल्टीप्लिकेशन में होगा उसको अपन इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, a divided by this plus b divide, यहाँ ए का वैल्यू वन बी का वैल्यू माइनस वन, ऐसे लिख सकते हैं ना। तो इसी तरह से हमने इसको थोड़ा सा स्टैंडर्ड इस फॉर्मेट में लिख दिया, a by this plus b by this, okay, d x by root. अब देखो ये जो रूट है वो इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये अलग अलग दो इंटीग्रेशन बन जाएंगे, a divided by x minus alpha root Q two d x और b divided by x minus beta root Q two. अब आपको क्या लग रहा है ये कैसा फॉर्मेट है? ये फॉर्मेट है आपको लीनियर रूट क्वाड्रेटिक, जो अभी इससे पहले मैंने डिस्कस किया था। तो लीनियर रूट क्वाड्रेटिक का ये आराम से इंटीग्रेट हो जाएगा, अगर ऐसे फॉर्मेट होना तो इस तरह से हम चेंज कर सकते हैं ना। दूसरा कि अगर Q1 परफेक्ट स्क्वायर हो, तो Q1 परफेक्ट स्क्वायर का मतलब जैसे मान लो x square plus two x plus one है, तो इसको लिख सकते हैं एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, है ना। तो ऐसे, तो अगर कोई परफेक्ट स्क्वायर है तो ऐसे सिचुएशन में हम जिसका परफेक्ट स्क्वायर होगा उसको वन बाई टी मानेंगे, मतलब किसी लीनियर का ही तो स्क्वायर होगा वो, है ना, तो उस लीनियर को वन बाई टी मान लेंगे, ठीक है, ओके। और एक ऐसा भी सिचुएशन हो सकता है जिसमें कि जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स हो वो ज़ीरो हो, मतलब ऐसे समझ लो कि यहाँ पर ऐसा होता x square plus one root x square plus two, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन में भी एक्स का कोफिशिएंट जीरो है और एक्स स्क्वायर प्लस टू में भी कोफिशिएंट ऑफ एक्स जीरो है। तो वैसे फॉर्मेट के लिए कहा जाता है कि आप वहाँ पर x is equal to one by t put करें तो इंटीग्रेशन ईजी हो जाएगा।
तो चलो मैं इसको सॉल्व करके एक दिखाता हूँ एग्जाम्पल, ठीक है। तो देखो आ, मेरे पास ये एग्जाम्पल है कि d x root x square plus two four x square minus one, ठीक है। तो ये देखो इसमें कॉफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, जीरो है। तो यहाँ पर हमें क्या मानना सबसे सही रहेगा, x is equal to one by t मान लेते हैं। तो d x is equal to minus one by t square d t. तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वन बाई टी पुट करें और जहाँ जहाँ डी एक्स है minus one by t square d t. तो इस पूरे सिस्टम में, इस पूरे सिस्टम में हमने इसको रिप्लेस कर दिया टी से, ठीक है, एक्स को रिप्लेस कर दिया टी। तो अभी ये पूरा कैलकुलेट हो गया, कुछ इस फॉर्मेट में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप रखें वैल्यू, ये आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो अगर ये रूट के अंदर जो है इसको अगर जेड स्क्वायर मान लेते हैं तो इधर कितना जाएगा, minus two t d t और ये टू जेड टी जेड आ जाएगा। तो टू से टू तो कैंसिल हो गया, तो minus t d t is equal to z d z. तो आप यहाँ पर देखो माइनस टी डी टी को जेड डी जेड से रिप्लेस करेंगे, ठीक है, और इसका जो वैल्यू है टी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पर कितना हो जाएगा, फोर माइनस जेड स्क्वायर। तो यहाँ पर लिखेंगे वन प्लस टू और टी स्क्वायर को रिप्लेस करेंगे फोर माइनस जेड स्क्वायर से, ठीक है, और इसको अपन जेड स्क्वायर माने थे तो रूट जेड स्क्वायर, ये जेड स्क्वायर और ये जेड देखो ये कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, तो ये बच गया अपना पूरा। तो इसको आप जब सिंप्लीफाई करेंगे तो d z divided by nine minus two z square, two z square, right. तो यहाँ पर आप देखो जेड स्क्वायर को कोएफिशिएंट से फ्री करो तो टू बाहर निकालेंगे तो वन बाई टू हो गया, ये हो गया G d z divided by nine by two का nine by two minus z square, ठीक है। ये कैसे फॉर्मेट में है देखो a square minus x square के फॉर्मेट में, तो इसका क्या होता है integration one by two a log a plus x divided by a minus x plus c, okay. तो इसको भी यहाँ पर देखो ए का वैल्यू कितना लिखेंगे, थ्री बाई रूट टू का होल स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर के फॉर्मेट में होना चाहिए ना, तो थ्री बाई रूट टू का होल स्क्वायर माइनस जेड। तो यहाँ पर इसी फॉर्मूला पर लगा दो आप, इसको सेट कर दो, तो वन बाई टू तो पहले से था, तो वन बाई टू ए, ए का value three by root two log a plus x divided by a minus x, ठीक है। अब जेड आपने किसको माना था, जेड माना था root under four minus t square को, तो सबका वैल्यू यहाँ पुट कर दें तो टी के फॉर्मेट में आ जाएगा, टी को आप रिप्लेस कर सकते हैं वन बाई एक्स से, ठीक है। तो जब आप पूरा वैल्यू रखेंगे तो एक्स के फॉर्मेट में ये आंसर आ जाएगा, ओके। सो आपने आइडिया, आइडिया आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे क्या करना चाहिए, ओके। एक और है फिफ्थ नंबर का टाइप, जिसमें कि d x divided by linear पर पावर एन है और रूट में क्वाड्रेटिक है। तो लीनियर जब दिखाई दे तो उसको अपन वन बाई टी मानते हैं ना, तो मान लो कि इसका जनरल फार्मूला, जनरल फॉर्मेट ये है तो वन बाई टी। तो चलो इसको एक एग्जांपल से और देख लेते हैं। तो आप देखो एग्जांपल मेरे पास कि d x divided by x minus three का whole cube root under x square minus six x plus ten. तो ऑब्वियस सी बात है जो लीनियर था x minus t, x minus three, इसको वन बाई टी मानेंगे, तो डी एक्स का value minus one by t square d t आ गया, और यहाँ से एक्स का वैल्यू अगर निकालोगे तो one by t plus three आ गया। तो अपने को x square minus six x plus t ten को भी टी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर one by t plus three का से रिप्लेस कर दो, इसको कैलकुलेट करो तो ये आ जाएगा one plus t square by t square, ठीक है। तो यहाँ सारे वैल्यूज़ को अब इसमें रख दो, तो डी एक्स को आप रिप्लेस करेंगे minus one by t square d t से, और x माइनस थ्री का होल क्यूब को करेंगे वन बाई टी का होल क्यूब से, और इसका वैल्यू जो है one plus t square by t square, ये ऐसे हो गया। तो इसको आप जब सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास आएगा minus t square divided by root under t square plus one d t. अब यहाँ पर दिमाग ये लगाना है कि इस टी स्क्वायर को अपन t square plus one minus one से रिप्लेस लिख सकते हैं इसको ऐसे। अब यहाँ पर देखो दिस डिवाइडेड बाय दिस और minus one by divided by this, इससे क्या होगा कि ये इसको root t square plus one times में ब्रेक करेगा तो ये ऐसे लिखाएगा, और यहाँ पर इस फॉर्म, अब देखो ये दोनों स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आ गया। कैसे? ये x square plus a square root under का फॉर्मेट है और ये one by root under x square plus a square का फॉर्मेट, दोनों का सिंप्लीफाई करते हैं तो ये आ जाएगा t by two root under one plus t square half log t plus root under t square, और इसका वैल्यू आ जाएगा लॉग दिस। अब देखो ये फंक्शन दो बार लिखा हुआ है, एक माइनस में एक हाफ में है, तो इस दोनों को अगर करेंगे तो माइनस हाफ आएगा, ठीक है, और माइनस हाफ जब आएगा और उसमें माइनस लगा देंगे तो प्लस हाफ हो जाएगा, और जो ये बच गया वो माइनस में चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि माइनस पहले से बाहर लगा हुआ था। तो इसको आप इस तरह से, अब t का वैल्यू आप कितना रिप्लेस करेंगे, क्योंकि आपने वन बाई टी को माना था x minus three, so t का वैल्यू आप पुट करें one by x minus three, ठीक है, तो one by x minus three हर एक टी को रिप्लेस कर दें तो ये आपको फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब एक और लास्ट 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 जो है ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है कि अगर क्वाड्रेटिक हो divided by linear root quadratic हो, तो ऐसे सिचुएशन में मान लो कि इस फॉर्मेट में है, तो यहाँ पर सोचना ये होता है कि जो न्यूमरेटर में क्वाड्रेटिक है उसको हम लोग लिखते हैं कोई कांस्टेंट मतलब ए, और जो लीनियर है वो, और डिफ्रेंशिएशन ऑफ रूट के अंदर जो क्वाड्रेटिक है, ठीक है, प्लस बी, और जो लीनियर है वो लिखेंगे प्लस सी। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देखो two x square plus five x plus nine d x root under x plus one root under x plus x square plus x plus one, okay, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। तो ये जो क्वाड्रेटिक जो न्यूमरेटर है उसको लिखेंगे हम कैसे फॉर्मेट, ए लीनियर फंक्शन क्या है एक्स प्लस वन, और रूट के अंदर जो था उसका differentiation plus b into linear function plus c, ऐसे में, ठीक है। तो इसको देखो क्या ए एक्स प्लस वन, इसका डिफ्रेंशिएशन कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस वन, और b x plus one plus c, ठीक है। अब आप देखो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट आएगा टू ए और एक्स का कॉफिशिएंट आएगा थ्री ए प्लस बी, और जो कांस्टेंट आएगा वो a plus b plus c. अब थोड़ा सा आप इधर वाले फंक्शन और इधर दो क्वाड्रेटिक, तो क्या है एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट इक्वेट कर सकते हैं हम, एक्स का कॉफिशिएंट इक्वेट करेंगे और जो कांस्टेंट है उसको इक्वेट करेंगे। तो हम लिखे equating the coefficient x square x and constant term we get two a का वैल्यू टू आ जाएगा, क्योंकि देखो टू ए का वैल्यू टू आ रहा है। इसी तरह से थ्री ए प्लस बी का वैल्यू को फाइव आ रहा है और a plus b plus c का वैल्यू जो है नाइन आ रहा है। तो आप देखो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ए का वैल्यू आपको वन दिखाई देगा, जैसे ही आप वन यहाँ पुट करेंगे तो बी का वैल्यू टू हो जाएगा, और ए प्लस बी थ्री है तो थ्री रख देंगे तो सी का वैल्यू सिक्स आ जाएगा। मतलब ये हुआ कि two x square plus five x plus nine को ए का वैल्यू वन यहाँ रख दें तो x plus one two x plus one और बी का वैल्यू सिक्स कितना है? Two two x plus one और सी का वैल्यू सिक्स। मतलब इसको आप इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ब्रेक हो गया वो। अब इसको लिखने से फ़ायदा क्या हुआ ये भी समझते हैं क्यों लिखे हमने। तो जैसे आप इसको रिप्लेस करेंगे इससे, तो देखो this term divided by this term plus this term divided by this term and this divided by this. इससे क्या होगा, देखो x plus one x plus one cancel out हो गया तो ये डिवाइडेड बाई ये हो गया, और यहाँ पर भी x plus one x plus one cancel हो गया तो ऐसे लिख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, और यहाँ ऐसे लिखते हैं। अब यहाँ पर आप देखो एक चीज़, अगर इसको आपने जेड स्क्वायर या कुछ भी टी स्क्वायर माना तो उसका डिफ्रेंशिएशन ऊपर, इसका ईजी हो गया integration. और ये देखो कैसा है, x प्लस हाफ का whole square plus three by four के फॉर्मेट, ये भी एक्स स्क्वायर प्लस ए के स्क्वायर के फॉर्मेट में चला गया, ये भी integration हो गया आसान। और ये क्या है, लीनियर रूट क्वाड्रेटिक, इसके बारे में अपन डिस्कस किए थे, तो इसमें लीनियर को क्या मानते थे, वन बाई टी। तो ये तीनों integration अपने आप में ईजी वे में सॉल्व हो सकता है, ठीक है। तो कैसे होगा वो भी मैं कर देता हूँ। तो देखो फर्स्ट वाला integration जो है हमारा फर्स्ट, वो क्या था, two x plus one d x root under this. अब इसको अगर आप टी मानेंगे तो x square plus x plus one को टी स्क्वायर मान लिया, ठीक है, बहुत अच्छा। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो, two x plus one d x, इसको करोगे टू टी डी टी आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप दिस का value two t d t यहाँ रिप्लेस कर दो, इसका टी स्क्वायर रिप्लेस कर दो, ये दोनों cancel out, two d t आ गया, और टी टी का मतलब t plus c one, t के क्या होता है, root under x square plus one यहाँ पर होगा, तो ये हो गया वैल्यू, आराम से हो गया इसका integration. दूसरा जो फॉर्मेट था वो फॉर्मेट क्या था, देखो दिस, और इसको अपन लिखेंगे x प्लस हाफ का whole square plus three by, अब इसको देखो x प्लस वन, अब इसमें हाफ का whole square plus root three by two का होल स्क्वायर, क्या ये root under x square plus a square के फॉर्मेट में, बिल्कुल। तो आप लिखो two log x plus root under x square plus a square, तो सबका वैल्यू यहाँ पुट कर दो, एक्स स्क्वायर की जगह आप लिखेंगे एक्स प्लस हाफ का, ठीक है, एक्स प्लस हाफ लिखेंगे, और ये तो पूरा यही था तो ये लिख दिया, तो इसका भी integration देखो हो गया। और I three को कैसे लिख सकते हो, डी एक्स दिस, अब जो ये लीनियर था उसी को वन बाई टी मानते हैं, तो डी एक्स का value minus one by t square d t, और इसका वैल्यू टी के फॉर्मेट में चाहिए अपने को, तो एक्स का वैल्यू निकालो, पुट कर दो, ये टी के फॉर्मेट में हो गया one by t square t square minus t plus one, ठीक है। सबका वैल्यू आप यहाँ पर रख दो तो ये पूरी तरह से कन्वर्ट होके आ गया minus six d t divided by root under t square minus t plus one, और इसको स्टैंड स्क्वायर के फॉर्मेट में आप ऐसे लिख सकते हो। फिर ये root under x square plus a square के फॉर्मेट में आ गया, तो फिर आप फार्मूला लगा दो, और जहाँ जहाँ टी है वहाँ वहाँ one by x plus one से रिप्लेस कर दो, तो ये फाइनल आपको ये आ जाएगा। तो पूरा integration कितना हो जाएगा, I one plus I two plus I three, सबका वैल्यू रख दो, this is the answer. Okay, तो गाइज आपने देखा कि जो इरेशनल फॉर्मेट के जितने स्टैंडर्ड फॉर्मेट हो सकते हैं मैंने सभी पर डिस्कस किया और सभी को एक एक एग्जांपल से समझाया। आपको ये भी बताया कि भाई किस किस सिचुएशन में हमें क्या पुट करना चाहिए सो that कि our integration becomes easy. Okay, so आप सभी इंटीग्रेशंस को अगर समझ गए हैं तो आप ऐसे बहुत सारे इंटीग्रेशंस आपको बुक में मिल जाएंगे, आप सब पर जाके प्रैक्टिस करें, it will be better for your knowledge. Okay, thank you, bye bye.